Om Namah Shivaya. मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM Sinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। कल जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री उम्मीदवार भगवंत मान जी को अरविंद केजरीवाल ने क्लियर कर दिया है और उन्होंने बताया कि 93% लोगों ने जिस तरीके से इनको मैसेज के थ्रू चुना गया है, तो क्या कहती है इनकी कुंडली, क्या इनके मुख्यमंत्री उम्मीदवार का फेस बनाने से आम आदमी पार्टी की सरकार वहां बन पाएगी या अभी भी कांग्रेस ही वहां पर राज करेगी? आइए इस पर हम जानते हैं एक ताज़ा अपडेट। क्योंकि क्या होता है जब हम चुनाव लड़ते हैं तो गोचर का महत्व तो रहता है, लेकिन कौन फ्रंट लीडर बनेगा उसके कुंडली से भी निकाला जाता है। तो यहाँ पर मैंने 2-3 चीज़ों को ऐड कर दिया है। यहाँ पे अरविंद केजरीवाल की कुंडली, साथ में भगवंत मान की, क्योंकि अब ये मुख्यमंत्री उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ेंगे। और इनकी अगर आप बायोग्राफी चेक कीजिएगा तो पहले ये आते थे कॉमेडी सीन्स सीरियल्स में आते थे और वहाँ से इन्होंने काफ़ी नाम भी कमाया। और उसके बाद 2012 से लहरा विधानसभा चुनाव में पार्टी से जब ये चुनाव लड़े तो वहाँ पर वो चुनाव हार चुके हैं। लेकिन उसके बाद 2014, 2019 दोनों बार इन्होंने वहाँ पर लोकसभा का चुनाव जीता। तो जब ये लोकसभा के दोनों चुनाव जीत चुके हैं तो अब ये विधानसभा चुनाव होने वाला है, इन पर क्या कंडीशन रहेगी और इनकी कुंडली इस समय क्या बन रही है, ऐसी क्या कंडीशन थी इनके चार्ट में कि अचानक से कॉमेडियन का किरदार निभाने वाले या लोगों को हंसाने का जो कार्यक्रम होता था उसमें ये पहले पार्टिसिपेट किए और सीधे सीएम उम्मीदवार तक धीरे धीरे पहुंच गए। तो कुछ तो इनकी कुंडली में खास बात होगी। और इनका एग्जैक्ट डेट जो मेरे पास है मैं पुनः एक बार रिपीट कर देता हूँ, शायद ये नेट पर गलत हो लेकिन मेरे पास एग्जैक्ट डेट है। और 17 अक्टूबर 1973 रात्रि 11:23 और संगरूर पंजाब में इनका जन्म हुआ था। इनकी कुंडली मिथुन लगन की कुंडली बनती है और मिथुन लगन में अगर आप देखिएगा अत्यंत योग कारक जो होते हैं शुक्रदेव होते हैं, बुद्धदेव होते हैं और शनिदेव को अत्यंत योग कारक माना जाता है। 2012 से इस पहले भी ये चुनाव में पार्टिसिपेट कर रहे थे, लेकिन 2012 में पहली बार ये चुनाव लड़े। मतलब राजनीति का जो करियर था वो स्टार्ट करना था इन्हें 2010 के आसपास राजनीति में आ गए थे और 2012 में इन्होंने चुनाव पहला लड़ा और वो चुनाव में जीत नहीं पाए। उसके बाद जब दशा इनकी चेंज हुई, इसके बाद ये लगातार दोनों ही लोकसभा चुनाव जीते। तो आइए हम इनकी कुंडली में समझते हैं वर्तमान दशा क्या कहता है, वर्तमान गोचर क्या कहता है और ये क्या मुख्यमंत्री बन पाएंगे या अभी भी कांग्रेस के जो उम्मीदवार रहेंगे, चाहे वो नवजोत सिंह सिद्धू हों या चन्नी जी हों, इनमें से कौन बनने वाला है सीएम? आइए हम इसका विश्लेषण देख लेते हैं। देखिए, 2006 वाला जो टाइम चल रहा था उसमें शनि के अंदर शुक्र चल रहा था। शुक्र जो होता है ऐशो आराम के लिए जाना जाता है और उसके अंदर प्रत्यंतर में राहु जब तक इनका चला हुआ था तब तक इनको राहु रूप बदलने में माहिर होता है और वाणी स्थान को भी देख रहा है। तो इसलिए यहाँ पर पूरी टेंडेंसी ये बनती है कि ये पूरे तरीके से आवाज़ को चेंज करके क्रिएटिविटी को लाकर लोगों को हंसाने में सफल रहे। लेकिन 2012 में इस समय इनकी दशा जो थी, शनि की अंदर राहु की महादशा चल रही थी और शनि के अंदर जो राहु की महादशा चल रही थी इसमें इनको सफलता बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाई और 2012 का ये चुनाव हार गए। राहु राजनीति का कारक होता है। राहु इनकी कुंडली में सप्तम स्थान पर बैठा है और द्वितीय से युति कर रहा है। ये द्वितीय स्थान को देख नहीं रहा है, द्वितीय से युति कर रहा है। तो क्या होगा 2012 के बाद जो इनकी दशा चेंज हुई है, बृहस्पति की जब अंतर्दशा आई शनि के अंदर, तब ये धीरे धीरे इनको सफलता मिली, क्योंकि इस लगन कुंडली में भले ही बृहस्पति को केंद्र अधिपति दोष लग जाता है, लेकिन इनकी चार्ट में केंद्र अधिपति दोष भंग हो रहा है और इस कारण से जैसे ही भंग होता है कोई दोष तो उसमें सफलता मिलने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। और वर्तमान में इनकी बुध की दशा चल रही है जो कि इनका लग्नेश भी है। जब से इनकी बुध की दशा स्टार्ट हुई है तभी से ये चुनाव में लगातार विजयी होते जा रहे हैं और इनकी वर्तमान में बुध के अंदर सूर्य की महादशा चलेगी। सूर्य इनके लिए अगर आप देखा जाए तो पराक्रमेश होकर इनके माइंड में जाकर बैठा, हालांकि डिग्री वाइज बलाबल उसका बहुत ज़्यादा नहीं है और पंचम में अगर सूर्य प्रबल हो जाता है तो वैसे ही मानसिक तनाव इंसान को दे देता है, लेकिन इनका जो निर्बल सूर्य है पराक्रम के स्थान पर बैठा हुआ है वो इनके लिए बहुत अच्छा टाइमिंग नहीं है। लेकिन गोचर जो है वो बहुत अच्छा है। इस समय गोचर और गोचर की इंपॉर्टेंस मैं हर बार बोला हूँ सबसे ज़्यादा होता है। कभी भी आप चुनाव का विश्लेषण करना हो गोचर को देखे बिना आप ये नहीं चेक कर सकते हैं किस दिन चुनाव होंगे, किस दिन परिणाम आएंगे, उनका चार्ट उस दिन क्या कह रहा है, इस पर बहुत ज़्यादा चीज़ें बताती है। तो इनका जो गोचर है, जब ये चुनाव चलेगा, जब रिजल्ट आएंगे 10 मार्च को और जब ये चुनाव चल रहे होंगे उस समय बृहस्पति देव, हालांकि इनके कर्म स्थान के मालिक भाग्य में आए और बृहस्पति देव देखिए जब प्रत्यंतर में भी अंतर में भी आए थे तब भी शनि में बृहस्पति देव आए थे तब भी इनको लाभान्वित कर गए थे और इन्होंने पहली बार लोकसभा चुनाव जीता था, वो भी आम आदमी पार्टी से ही जीता था। उसका 2019 में भी इन्होंने दोबारा चुनाव जीता और अभी भी जो ये दशा चल रही है इनका दशा उतना ज़्यादा मुझे फेवरेबल नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन इन अंतर्दशा उतनी ज़्यादा फेवरेबल नहीं है, लेकिन इनकी जो ओवरऑल गोचर है वो बहुत ज़बरदस्त बनी हुई है। और साथ में आम आदमी पार्टी की कुंडली अरविंद केजरीवाल की अगले 5 साल तक मैं पहले ही भविष्यवाणी कर चुका हूँ, जो भी काम करेंगे उसमें सफलता उनको मिलेगी। जो भी पॉजिटिव चीज़ें हैं मैं वो पॉजिटिव बताऊंगा, जो निगेटिव चीज़ें हैं वहाँ पर मैं निगेटिव बताऊंगा। तो हर तरीके से आम आदमी पार्टी की स्थिति पंजाब में और ज़्यादा सुदृढ़ हो रही है। एक तो 14 फरवरी वाला जो डेट चेंज हुआ वो भी आम आदमी पार्टी के पक्ष में जाता हुआ ज़्यादा मैं देख पा रहा हूँ, और दूसरे जो अभी अपडेट आया है भगवंत मान जी जो वहाँ पर सीएम उम्मीदवार बने, ये दोनों ही चीज़ मिलाकर एक चीज़ तो कंफर्म हो गया है कि single largest party Aam Aadmi party बन सकती है। और इसका परिणाम क्या होगा देखेंगे, क्योंकि कांटों की टक्कर वहाँ पर रहेगी। कांग्रेस की सीट निश्चित रूप से कम होने वाली है, ये कंफर्म है। चाहे वहाँ पर नवजोत सिंह सिद्धू और चन्नी दोनों मिल के चुनाव लड़े या अलग अलग चुनाव भी लड़े, तो वहाँ पर उनकी सीट अब मुझे दिखाई दे रही है फाइनल कंक्लूजन में कि चुनाव में इनकी सीट थोड़ी कम हो जाएगी और आम आदमी की जो सीट होगी बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। और आम आदमी पार्टी की सीट बढ़ने के कारण पंजाब में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, हालांकि बहुमत मिलता हुआ मैं नहीं देख पा रहा हूं दोनों ही पार्टी को, लेकिन पुनः यही है कि दोनों ही एक दूसरे से मिलकर फिर सरकार बनाएंगे और बाद में मुख्यमंत्री का जो लड़ाई होता है कुर्सी के लिए आपस में लड़ाई होगा, इसको देखा जाएगा जब ये परिणाम सामने आएंगे। अभी एक छोटा सा अपडेट था कि चुनाव की तिथि जब चेंज हुई तो भी ये सारा प्रभाव आम आदमी पार्टी के पक्ष में जा रहा है, और जब यहाँ पर उम्मीदवार घोषित हो गए उसके बाद भी जो ट्रेंड जा रहा है वो आम आदमी पार्टी की तरफ ही जाता हुआ प्रतीत हो रहा है। तो आपको क्या लगता है, आप लोगों को क्या यहाँ पर फील होता है कि अगर यहाँ पर सीएम उम्मीदवार, क्योंकि 93% लोगों ने इनको वोट किया और ये सब डेटा है, सही क्या है असलियत क्या है वो तो भगवान जाने, लेकिन जो चार्ट में निकल के आ रहा है वो उसको भी मैं एक्सेप्ट यहाँ पर कर रहा हूँ कि आम आदमी पार्टी मुझे प्रबल होते हुए लगातार वहाँ पर दिख रही है और हो सकता है कि ये सिंगल लार्जेस्ट पार्टी भी बन के वहाँ पे निकल आए। तो क्या होगा ये 10 मार्च को देखा जाएगा। लाइव ज़रूर मैं रहूँगा, लेकिन एक चीज़ है कि प्रेडिक्शन में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर अंत में सरकार बनेगी। सीएम उम्मीदवार कौन बनेगा इस पर ऑलरेडी मैंने विश्लेषण किया हुआ है, लेकिन अगर जब कई दो पार्टी मिलकर बाद में जाकर गठबंधन कर लेते हैं तो सीएम उम्मीदवार निकालने के लिए अलग कैलकुलेशन होता है, वो बाद में अपडेट करूंगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM Sinha. Om नमः शिवाय।